नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि सिंबायोटिक एक्सल 625 टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, सिंबायोटिक एक्सल 625 टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और सिंबायोटिक एक्सल टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिस्कस करेंगे कि सिंबायोटिक एक्सल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Symbiotic XL 625 एक ब्रैंड नेम है Symbiotic XL 625 टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है Symbiotic XL टैबलेट के अंदर salt composition amoxicillin 500 mg और potassium clavulinate 125 mg होता है Symbiotic XL टैबलेट एक antibiotic दवा है Symbiotic XL टैबलेट का उप्योग शरीर में bacterial infection होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में bacterial infection होने पर, pneumonia होने पर, खासी होने पर, पेट में infection होने पर, दातों या मसूडों में infection होने पर, जोडों या हड्डियों में infection होने पर, पेशाब में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर डॉक्टर Symbiotic XL टैबलेट को लेने की सला दे सकता इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर, तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई इंफेक्शन होने पर भी डॉक्टर सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. शरीर में इंफेक्शन होने पर बुखार हो सकता है. इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडिशन्स है, जिनमें आपका डॉक्टर सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को लेने की स Symbiotic Excel Tablet की कोई Side Effects नहीं होते हैं。 लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Symbiotic Excel Tablet की वज़े से कुछ Side Effects हो सकते हैं。 जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बध़जमी होना, तवचा पर रैशेस होना, तवचा पर खुजली होना, पेट में दर्ध होना और दस्त होना आदी साइड इफेक्ट्स सिंबायोटिक एकसल टैबलेट की वज़़ से हो सकते हैं. अब हम डिसकस करेंगे की सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है. सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है. और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर सिंबायोटिक एकसल 625 टैबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। सिंबायोटिक एकसल टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए। जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को लेने की सला दी है, क्योंकि लगातार ज्यादा लंबे समय तक सिंबायोटिक एकसल टैबलेट को लेने से एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है, और antibiotic resistance होने पर वो antibiotic दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और symbiotic XL tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका infection वापिस आ सकता है इसलिए आपको symbiotic XL tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए Symbiotic XL Tablet Viral Infection होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर प्रभावी नहीं होती है अगर किसी व्यक्ति को Liver या Kidney की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि Liver और Kidney की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में Symbiotic XL Tablet की डोज घटानी पड़ सकती है अगर किसी व्यक्ति को Amoxicillin, Potassium Clavelinit, Penicillin Antibiotic या Cephalosporin Antibiotic दवाओं से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को Symbiotic XL Tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को भी बताना चाहिए वैसे Symbiotic XL Tablet Pregnant महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी Symbiotic XL Tablet का सेवन करना सुरक्षित है इसलिए डॉक्तर जरूरत पढ़ने पर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Symbiotic XL Tablet को लेने की सला दे सकता है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका Symbiotic XL Tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं